नमस्कार दोस्तों, मैं Ajay Gupta एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel level study पे। इस वीडियो में फ्रेंड्स मैं आपके लिए लेके आया हूं जीएस का एक ऐसा टॉपिक जिसका नाम है केसरी। फ्रेंड्स मैंने ये टॉपिक क्यों चुना है, इसके पीछे का रीजन आप अच्छे से जानते हो। मैं आपको बता दूं, इस टॉपिक में, इस वीडियो में मैं आपको दुनिया के सात केसरी के बारे में बताने वाला हूं जिनसे क्वेश्चन एग्जाम में भर भर के पूछे जाते हैं। जैसे बंगाल केसरी हुआ, पंजाब केसरी हुआ, बिहार केसरी हुआ, और भी बहुत सारे केसरी जो एग्जाम के व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और मैं आपको बता दूं, इससे पहले भी मैंने आपको दुनिया के सात गांधी, जैसे फ्रांस के गांधी, इटली के गांधी और दक्षिण अफ्रीका के गांधी बता रखे हैं। और दुनिया के सात गवर्नर, बंगाल का पहला गवर्नर जनरल, भारत का अंतिम वायसराय, भारत का पहला गवर्नर जनरल, अंतिम वायसराय, तो कुछ कंफ्यूजन पैदा करने वाले क्वेश्चन मैंने आपको बता दिए हैं। अगर आपने हमारी वो वीडियोज ना देखी हो तो हमारे चैनल पर जाकर हमारी वो वीडियो जरूर देख लें, क्योंकि आपको उससे शत प्रतिशत लाभ होने वाला है आने वाले एग्जाम में। तो अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा फ्रेंड्स, और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को हिट कीजिएगा, क्योंकि मैं इस तरह की इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट वीडियो हर दूसरे अपलोड करता रहता हूं। तो चलिएगा शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। सबसे पहले मैं आपको बता दूं केसरी माने होता क्या है। केसरी शब्द एक हिंदी का शब्द है। केसरी माने होता है सिंह। ये पूछा जाता है केसरी हिंदी में किसका पर्यायवाची होता है, तो आपका आंसर होगा केसरी पर्यायवाची होता है शेर का, और शेर होता है जंगल का राजा। उसी प्रकार कुछ ऐसे व्यक्ति हुए हैं जिन्होंने अपने क्षेत्र विशेष में कुछ ऐसे कार्य कर दिए हैं जिनकी वजह से उनको केसरी की उपाधि दी गई। तो अगर हम लोग सबसे पहले केसरी की बात करें तो पहले तो आप पंजाब केसरी जान लीजिए। पंजाब केसरी के नाम से किसे जाना जाता है? ओके फ्रेंड्स, ये बहुत ही फेमस व्यक्ति हैं, इनका नाम है लाला लाजपत रॉय। ओके, तो आपसे पूछेगा एग्जाम में कि पंजाब केसरी के किसे कहा जाता है, तो आपका आंसर होगा लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी कहा जाता है। इनके विषय में दो बातें मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पहली बात ये कि जब 1920 का भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ तो उस समय ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे, और इन्हीं के समय में 1 अगस्त 1920 को असहयोग आंदोलन शुरू हुआ, जब ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। ओके फ्रेंड्स, अब अगला क्वेश्चन क्या बनता है? अगला क्वेश्चन बनता यह है कि जब इन्होंने 1928 में साइमन कमीशन का विरोध किया तो इन्होंने यह विरोध कहाँ किया, जहां पर इन्हें लाठियों से पीटा गया, जिसके बाद इनकी मृत्यु हो गई। तो ये जगह बहुत पूछी जाती है, तो इसका आंसर है लाहौर में। यानी कि लाहौर में इन्होंने इस बात का विरोध किया कि साइमन कमीशन गो बैक, इसलिए इनको वहां पर लाठियां मारी गई, जिसके बाद इनकी मृत्यु हो गई।
तो गाइस ये हो गए पंजाब केसरी। अब हम लोग बात कर लेते हैं बिहार केसरी की। एक एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिए। अब हम लोग बात कर लेते हैं बिहार केसरी की। अगर बिहार केसरी की बात करें तो बिहार केसरी कहा जाता है श्री कृष्ण सिंह को। श्री कृष्ण सिंह को यह भी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, श्री कृष्ण सिंह। अब इनके बारे में खास बात क्या है, पहली बात तो आपसे पूछेगा कि आ, ये बिहार के रहने वाले हैं और ये बिहार के पहले मुख्यमंत्री हैं। जी हाँ, ये बिहार के बनने वाले पहले मुख्यमंत्री हैं और इसीलिए इनको जो है वहां का बिहार केसरी कहा जाता है। ठीक है, अब अगलो हम लोग बात कर लें आंध्र केसरी की, यानी कि आंध्रा केसरी, आंध्र प्रदेश केसरी। आंध्र केसरी की बात करें तो ये इनका नाम है टी प्रकाशम। टी प्रकाशम, ये भी एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है कि आंध्र केसरी के नाम से किसे जाना जाता है, तो आपका आंसर होगा आंध्र केसरी के नाम से जानते हैं टी प्रकाशम को, और ये भी आंध्र प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री हैं। आपसे पूछेगा कि आंध्र प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री कौन है, तो आपका आंसर होगा टी प्रकाशम जी आंध्र प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री है और इनको वहां का आंध्र केसरी कहा जाता है। ओके फ्रेंड्स, अब हम लोग बात कर लेते हैं बंगाल केसरी की। बंगाल केसरी भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर हम लोग बंगाल केसरी की बात करें तो बंगाल केसरी कहा जाता है आशुतोष मुखर्जी को। आशुतोष आशुतोष मुखर्जी। ओके फ्रेंड्स, आपसे पूछेगा कि आ, बंगाल केसरी के नाम से किसे जानते हैं, तो आपका आंसर होगा आशुतोष मुखर्जी को बंगाल केसरी के नाम जानते हैं। और ये एक स्वतंत्रता सेनानी थे जिन्होंने भारत को स्वतंत्रता दिलाने के लिए बहुत सारे काम किए और इनको अंत में फांसी दे दी गई थी। ठीक है, अगर अब हम लोग बात कर लें तो असम केसरी की बात करते हैं। असम केसरी किन्हें कहा जाता है? असम केसरी ये है अंबिका। ये आज तक एग्जाम में पूछा नहीं गया, लेकिन मैं साथ बता रहा हूं इसलिए मैंने आपको बता दिया। अंबिका गिरी को, यानी कि असम केसरी के नाम से किसे जानते हैं, ये असम के एक व्यक्ति थे इसलिए इनको असम केसरी के नाम से जानते हैं। इनका नाम है अंबिका गिरी। ओके फ्रेंड्स, अब एक बचा लास्ट, वो है रॉयल बंगाल केसरी। आपसे पूछेगा कि रॉयल बंगाल केसरी किसे कहा जाता है, तो आपका आंसर होगा अमलेंदु घोष को। किसको? अमलेंदु घोष को कहा जाता है रॉयल बंगाल केसरी। इनके बारे में आपको एक खास बात बता दूं, ये भारत में रहकर वियतनाम दिवस मनाते हुए मारे दिए गए थे, यानी कि अंग्रेज लोग विरोधी थे। वियतनाम एक देश है जिसकी राजधानी हनोई है, ये भारत में रहते हुए रह रहे थे और वियतनाम दिवस मना रहे थे, जिसके बदौलत इनको फांसी दे दी गई थी। तो ये थे छह केसरी। सातवां केसरी वो जिनकी ट्वेंटी सेकेंड मार्च को फिल्म आ रही है, उसी की वजह से मैंने सात केसरी ये बनाए हैं। तो ये छह केसरी एग्जाम के विषय मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को कीजिए, क्योंकि मैं इस तरह की इंटरेस्टिंग और टिकी वीडियो हर दूसरे अपलोड करता रहता हूं। Thank you guys video देखने के लिए, आपका दिन शुभ हो।